हे गाइस, सेकंड राउंड का जो RESULT है उसको वापस ले लिया गया है NCHM के थ्रू, क्योंकि RESULT में बहुत बड़ी गड़बड़ी हो सक, हो चुकी थी, बहुत ही अतरंगी सा RESULT निकल के आया था। सेकेंड राउंड के Seat Allotment का जो RESULT आया था वो अभी एक घंटा समथिंग मिनट तक था वे, वेबसाइट पे, लेकिन अभी फाइनली इसको हटा दिया गया है क्योंकि बहुत से कंप्लेन NCHM के पास चले गए थे। मेरी भी जहाँ तक लिंक थी मैंने वहाँ तक कोशिश करी आगे बात करने की, वहाँ से मुझे पता चला कि इस वेबसाइट पर से अब इस RESULT को हटा दिया गया है। यहाँ स्क्रीन पे आप देख लो, कुछ टाइम पहले तक कुछ इस तरह का वेबसाइट था, यहाँ पे कुछ टाइम पहले तक इस तरह से सेकंड राउंड के RESULT का ऑप्शन आ रहा था, लेकिन अभी फाइनली जो अब वेबसाइट दिख रहा है वो कुछ इस तरह से सामने नजर आ रहा है। यहाँ ऊपर में second final round seat allotment result will be published on thirty nine twenty twenty का ऑप्शन आ रहा है, जबकि यहाँ पे नीचे में आपको कहीं भी Seat Allotment Result का ऑप्शन नहीं मिलेगा। सीधी सी बात है, यहाँ से RESULT को हटा दिया गया है। बहुत ही उटपटांग सा एक RESULT जो है वो यहाँ पे सामने आया था NCHM Counselling की तरफ से। ये बहुत ही बुरा हुआ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे परेशान है, कई सारे स्टूडेंट मुझे फ़ोन करके फ़ोन पे रो रहे हैं कि जो कॉलेज मुझे मिलना चाहिए वो कॉलेज मिला नहीं है। मेरे खुद के बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको उनके रैंक होने के बाद भी वो कॉलेज नहीं मिला है और उसकी जो कट ऑफ जो क्लोज हुई है वो 2000-3000 आगे जा करके हुई है, लेकिन फिर भी जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं उनको सीट नहीं मिली थी। अब यहाँ पे हो सकता है कि कल सुधार इसको करके, इसको अच्छे से ठीक करके फिर से RESULT को पब्लिश किया जाए। अगर ये ठीक हो करके पब्लिश होगा तो बहुत से स्टूडेंट के लिए ये एक गुड न्यूज़ हो जाएगी, एक अच्छी खबर हो जाएगी, क्योंकि जो स्टूडेंट अभी रो रहे हैं भाई इस तरह से तो कतई नहीं करना चाहिए यार। जो अभी हुआ है जिस तरह से आप देख लो, मैंने इसके ऊपर वीडियो भी कर दिया था, जैसे ही अपडेट आता है आप सभी को पता है कि hotel management helper YouTube channel पे वो अपडेट आ जाती है पहले, तो मैंने इसके ऊपर वीडियो अपलोड कर, अपलोड कर दिया था। वीडियो बना के मैंने 3-4 स्टूडेंट का RESULT देखा भी था खुद से, उसके बाद मैंने ये RESULT के ऊपर एक वीडियो बनाया, उसको पब्लिश भी कर दिया और अभी तक वो RESULT मेरे चैनल पे अपलोड है। अभी मैं आपको बताऊं यार, मतलब मेरा भी दिमाग यहाँ पे काम करना बंद कर दिया था एक टाइम के लिए, जिस तरह का आज का ये RESULT आया था। कट ऑफ कुछ और बोल रहा है, RESULT कुछ और ही समझा रहा है सामने में। आप सभी दोस्तों को बस इतना बोलना चाहूँगा कि आप पेशेंस बना करके रखें। जिन लोगों का RESULT सही तरीके से नहीं आया था, उम्मीद है कि वो RESULT कल सही करके ठीक करके उसको पब्लिश किया जाएगा, और पेशेंस बनाए रखें। Thank you.